बिहार की सियासी फिजा बदलती हुई नजर आ रही है। महागठबंधन के नेता पने ही सहयोगी दलों के नेताओं के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं। वहीं चिराग पासवान को जेड सिक्योरिटी मिलने के बाद सियासी गलियारों में अटकलों का बाजार गर्म हो चुका है। इसके साथ ही कई सियासी मायने भी निकाले जा रही है। केंद्रीय गृह मंत्रालय की तरफ से चिराग पासवान को जेड सिक्योरिटी की सुरक्षा मिलने के बाद ये कयास लगाई जा रही है कि वो एनडीए में वापसी कर सकते हैं। सूत्रों की माने तो आईबी ट्रेड परसेप्शन रिपोर्ट के मद्देनजर चिराग पासवान को बिहार में सुरक्षा प्रदान की गई है। खुफिया विभाग ने चिराग पासवान की जान को खतरा बताया था। सुरक्षा मिलने के बाद चिराग पासवान वीआईपी कैटेगरी में गए हैं। उनकी सुरक्षा में तैंतीस सुरक्षा गार्ड तैनात रहेंगे। वहीं उनके आवास पर दस सुरक्षाकर्मी हथियार के साथ तैनात रहेंगे। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले चिराग पासवान ने गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी। इसके साथ ही बिहार के हालातों पर भी चर्चा की थी। चिराग पासवान ने उपचुनाव में भाजपा उम्मीदवार के पक्ष में चुनाव प्रचार भी किया था। इसके बाद से सियासी गलियारों में यह चर्चा तेज थी कि आने वाले दिनों में चिराग पासवान फिर से एनडीए का दामन थामेंगे। चिराग पासवान की एनडीए में वापसी अटकलें तेज हो रही है, लेकिन उनका एनडीए में जाने का रास्ता अभी भी पूरी तरह से साफ नहीं है। पशुपति पारस ने हाल ही में बयान दिया था कि दल टूटने पर जुड़ जाता है, लेकिन चिराग पासवान ने तो दिल तोड़ा है। पशुपति पारस ने कहा था कि चिराग पासवान से किसी पंडित ने एनडीए से अलग होकर चुनाव लड़ने की सलाह दी थी कि अगर वो एनडीए से अलग होकर चुनाव लड़े, बिहार के सीएम बन जाओगे। पंडित की बात में आकर चिराग ने पार्टी और परिवार को तोड़ दिया। आपको बता दें कि रामविलास पासवान के निधन के बाद पार्टी और परिवार में दरार पड़ गई, जिसके बाद एलजेपी के सभी सांसद चिराग पासवान का साथ छोड़कर उनके चाचा पशुपति पारस का दामन थाम लिया। इसके बाद पशुपति पारस को मोदी सरकार में रामविलास पासवान की जगह हासिल हो गई। चिराग पासवान ने एलजेपी पार्टी बनाई और उसके साथ सियासी जमीन मजबूत करने में जुट गए।